श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, हर हर महादेव। मैं पायल सैनी अपने YouTube channel Vrat Tyohar Upay में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम बात करने वाले हैं mahashivratri ke upay के बारे में। हिंदू धर्म में mahashivratri को बहुत ही महत्वपूर्ण माना गया है। mahashivratri को बहुत ही धूमधाम के साथ मनाया जाता है। महादेव के सभी भक्त mahashivratri का पूरे साल इंतजार करते हैं। कहा जाता है mahashivratri के दिन भगवान शिव और माता पार्वती का विवाह हुआ था। mahashivratri के दिन विधि विधान से पूजन करने से व्यक्ति को सभी प्रकार के कष्टों से मुक्ति मिलती है। साथ ही कुंवारे लड़के और कुंवारी लड़कियां सुयोग्य पति और पत्नी की कामना से भी mahashivratri का व्रत रखते हैं। कहा जाता है कि यदि सुहागन महिलाएं mahashivratri का व्रत करती है तो उन्हें अखंड सौभाग्य का वरदान प्राप्त होता है। पूज्य गुरुजी ने अपनी पिछली कथाओं में mahashivratri के दिन करने वाले बहुत सारे उपाय बताए हैं, जो मैं आपके लिए इस वीडियो के माध्यम से लेकर आई हूँ। मैंने उनकी पुरानी सारी कथाएं सुनी हैं और उनमें से उन mahashivratri के उपायों को निकाला है और आपके लिए वीडियो बनाया है। तो इस वीडियो में आखिरी तक बने रहें और mahashivratri के 10 उपाय को जानिए। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि ऐसे ही वीडियो मैं आपके लिए और लाती रहूं। पहला उपाय, यदि आपकी कोई मनोकामना है तो mahashivratri के दिन एक काली तिल्ली और सात काली पहला उपाय, यदि आपकी कोई मनोकामना है जो आप चाहते हैं पूरी हो जाए तो mahashivratri के दिन अपने हथेली में एक काली मिर्च ले और सात काली तिल्ली के दाने रखें। अब अपनी हथेली के इन दानों को अपनी मन की कामना करके शिवलिंग पर चढ़ा दीजिए। एक महीने में बाबा आपकी मनोकामना को पूरी कर देंगे। दूसरा उपाय, यदि आपके घर में बहुत ज़्यादा कलेश होते हैं, भाई भाई में हो रहे हैं, सास बहू में हो रहे हैं, देवरानी जेठानी में हो रहे हैं या ननंद भाभी में हो रहे हैं, भाई बहन में हो रहे हैं, किसी के बीच में भी यदि कलेश होता है, झगड़ा होता है, आपके घर में बिल्कुल भी शांति नहीं है, झगड़े होते ही रहते हैं, छोटी-छोटी बात पर झगड़े होते हैं, तो mahashivratri के दिन गेहूं की 7 बाली लें। अब इन 7 गेहूं की बाली को अपने हाथ में लेकर अपने पूरे घर में घुमा लें। फिर इनको लेकर शिव मंदिर चले जाइए और अपने घर का नाम और गोत्र बोलकर शिवलिंग पर समर्पित कर दें। आपके घर में कितने ही झगड़े क्यों नहीं हो रहे होंगे, वह सभी झगड़े समाप्त हो जाएंगे। आपके घर में सभी प्यार मोहब्बत से रहने लगेंगे।
तीसरा उपाय, यदि आपका व्यापार नहीं चल रहा है, घर में धन संपदा की कमी हो रही है, खेत में फसल नहीं आ रही है या फिर घर में धन नहीं टिकता है, तो mahashivratri के दिन शिवलिंग पर रात को 12 बजे एक धतूरा चढ़ा दीजिए और आधे घंटे तक उस धतूरे को चढ़ा रहने दें। जब तक धतूरा शिवलिंग पर चढ़ा है, आप मंदिर के बाहर जाएं और चौखट पर बैठकर श्री श्री शिवा नमस्तुभ्यम मंत्र का जाप करें। आधे घंटे के बाद मंदिर के अंदर जाएं और धतूरा उठा लें। धतूरे में वहीं मंदिर में धतूरे को लाल कपड़े में बांध लें और सुबह 4 बजे के पहले अपनी दुकान में, अपने घर में, फैक्ट्री में, व्यवसाय की जगह या नौकरी की जगह उस धतूरे को लाल कपड़े में रखा जो है आपने, उसे बांध दीजिए। यदि आपके खेत में फसल नहीं हो रही है तो अपने खेत में उस धतूरे को गाड़ दीजिए। जीवन में कभी तकलीफ नहीं आएगी, धन संपदा में कभी कमी नहीं होगी, आप उन्नति की ओर बढ़ते चले जाएंगे। चौथा उपाय, यदि आप अपने जीवन में बहुत परेशान हो गए हैं, कष्टमय जीवन जी रहे हैं, बहुत दुखी हो गए हैं, जीवन में स्थिरता नहीं है, यानी जैसे कि पति या बेटे को काम खुलवा के देते हैं पर वो कुछ दिन अच्छे से करता है फिर छोड़ देता है, मतलब शूलता नहीं है, तो mahashivratri के दिन दिन में दोपहर में 12 बजे एक धतूरे के साथ बेलपत्र के वृक्ष के साथ काटें, एक धतूरा और बेलपत्र के वृक्ष के साथ काटें, एक साथ में शिवजी के शिवलिंग पर समर्पित करें। आपके जीवन में जो भी कष्ट चल रहे होंगे सभी कष्ट समाप्त हो जाएंगे। पांचवा उपाय, यदि आपके शरीर में रोग हो गया है या डॉक्टर ने किसी बड़ी बीमारी की शंका बता दी है, चाहे लीवर से जुड़ी हो, किडनी से जुड़ी हो या फिर कैंसर जैसी कोई बड़ी बीमारी हो या कोई गठान हो गई हो, तो mahashivratri के दिन 7 धतूरे ले लें। अब 7 धतूरे में से केवल एक धतूरे पर मोली लपेट दे, बाकी 6 पर मोली नहीं लपेटना है, केवल एक धतूरे पर लपेटना है। अब वह सातों धतूरे लेकर शिव मंदिर जाएं। अब सबसे पहले मोली लपेटा हुआ धतूरा शिवजी के शिवलिंग पर चढ़ा दीजिए। दूसरा धतूरा शिवलिंग में गणेश जी के स्थान पर चढ़ाएं। तीसरा धतूरा कार्तिकेय जी के स्थान पर चढ़ाएं। चौथा धतूरा माता अशोक सुंदरी के स्थान पर चढ़ाएं। पांचवा धतूरा माता पार्वती जी के हस्तकमल वाले स्थान पर चढ़ाएं। और जो छठा धतूरा है शिवलिंग में जहां से जल नीचे गिरता है और नीचे गिरकर जमीन पर जाता है, तो जहां नीचे उस धार गिरती है उस बिल्कुल उस जगह आपको छठा धतूरा रखना है। अब जो छठा धतूरा आपने चढ़ाया है थोड़ी देर बाद उसे वापस उठा लें। जो व्यक्ति बीमार है या तो उसके हाथ से या फिर उसका हाथ का स्पर्श करवा के उस धतूरे को बेलपत्र के वृक्ष के नीचे अवधूतेश्वर महादेव का नाम लेकर चढ़ा दीजिए। धीरे धीरे शरीर में जो भी रोग है वह रोग समाप्त हो जाएगा। छठा उपाय, यदि कोई व्यक्ति बहुत बीमार रहता है, उसको बीमारी हमेशा घेरे रहती है, तो mahashivratri के दिन सात बेर बीमार व्यक्ति के ऊपर से सात बार उबार कर, सात बार घुमाकर दोपहर बारह बजे के पहले शिवजी के शिवलिंग पर चढ़ा दीजिए। बीमारी व्यक्ति की, उस बीमार व्यक्ति की बीमारी तीन महीने में उसका पीछा छोड़ देगी। सातवां उपाय, mahashivratri के दिन पूजा में चढ़ाया गया बेर, यदि आप मंदिर जा रहे हैं, वहाँ पूजा कर रहे हैं, वहाँ या तो बेर चढ़ा हुआ है या फिर आप अपनी पूजा में बेर चढ़ा रहे हैं, वो जो भी शिवलिंग के ऊपर चढ़ा हुआ बेर है mahashivratri के दिन वाला, उसे उठाकर ले आए और अपने घर में संभाल कर रख लें। यदि आपके घर में कभी किसी को पेट दर्द से जुड़ी कोई समस्या हो तो आप, यदि आपके पास mahashivratri का चढ़ाया हुआ बेर रखा है तो आप उस व्यक्ति को खिला दीजिए। mahashivratri का चढ़ाया हुआ बेर पेट से जुड़ी सभी बीमारियों को काट देता है। आठवां उपाय, यदि आप चाहते हैं आपके शरीर में कोई रोग ना हो तो गाय के गोबर की अलूनी भस्म तैयार करें। यानी कि गाय ने जब गोबर किया है और या तो वो वहीं सूख जाए या फिर आप उसे ऐसा कैसा उठाकर कहीं रख दें और वहाँ सुखा लें। अब उसे जलाकर उसकी राख को तैयार करें और छान लें। अब इस भस्म को mahashivratri के दिन शिवजी के शिवलिंग में सफ़ेद कपड़े में रखकर चढ़ा दीजिए और फिर कुछ देर बाद वापस उठाकर अपने घर ले आए। अब इस भस्म को या तो आप सोमवार से सोमवार या प्रदोष से प्रदोष या मासिक शिवरात्रि जो आती है उस दिन अपने वक्ष स्थल यानी नाभि से थोड़ी सी ऊपर लगा लीजिए और तो आपके शरीर में कभी कोई बड़ा रोग प्रवेश नहीं कर सकता है। नौवां उपाय, यदि आपके जीवन में बहुत दुख तकलीफ चल रही है या आपकी कोई मनोकामना है तो mahashivratri के दिन एक बेलपत्र लें। अब बेलपत्र के पीछे की डंडी को तोड़ लें, जो आखिरी में बेलपत्र की डंडी होती है उसको तोड़ लें। अब इस डंडी से बेलपत्र के तीनों पत्तों के ऊपर एक सौ आठ चंदन की बिंदी लगाना है। टोटल मिला के आपको एक सौ आठ लगाना है, या यूं नहीं कि एक एक पत्ते पे एक सौ आठ, एक सौ आठ लगाना है। टोटल तीनों पत्तों पर मिलाकर एक सौ आठ आपको चंदन की बिंदी लगाना है। अब वो बेलपत्र पहले शिवलिंग में अशोक सुंदरी वाले स्थान पर छुआएं, फिर माता पार्वती वाले स्थान पर छुआएं, फिर अपनी मन की कामना करते हुए वो बेलपत्र शिवलिंग पर चढ़ा दीजिए। तीन महीने में बाबा आपकी मनोकामना पूर्ण करेंगे। अब चलते हैं दसवें उपाय की ओर। यदि आपकी नौकरी नहीं है या आप अपनी नौकरी में प्रमोशन पाना चाहते हैं तो mahashivratri के दिन दो बेर लेकर शिव मंदिर जाएं।
अपने दोनों हाथ को जोड़कर दोनों हाथों के बीच में बेर को, दोनों बेर को रखें और श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र का जाप 5 बार कर लें। अब उस बेर को शिवलिंग में मासा, माता अशोक सुंदरी की जगह अपनी नौकरी संबंधित जो भी आपकी कामना है वो करते हुए चढ़ा दीजिए। कुछ समय के बाद वो चढ़े हुए बेर में से एक बेर उठाकर अपने साथ घर ले आए। अब जब भी आप इंटरव्यू देने जाएं उस दिन उस बेर को खाकर घर से निकलना है। आपकी नौकरी पक्की होगी, वहीं पक्की होगी। यदि आप अपनी नौकरी में प्रमोशन पाना चाहते हैं तो आप उस बेर को अपने नौकरी वाली जगह, जो भी आप, जैसे आपका ऑफिस है और जहां आप बैठते हैं ऑफिस में, वहां उस बेर को आपको रखना है जब तक कि आपका प्रमोशन ना हो जाए। आपका प्रमोशन पक्का है, बाबा आपका प्रमोशन करवा कर रहेंगे। तो दोस्तों ये थे पूज्य गुरु जी द्वारा बताए गए mahashivratri के 10 उपाय। यदि इनमें से आपको कोई सा भी उपाय करना है तो आप mahashivratri के दिन इन दसों में से कोई भी उपाय कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें कि ये दसों उपाय आपको mahashivratri के दिन ही करना है। इसके अलावा यदि आप किसी दिन करना चाहते हैं तो केवल मास 12 महीने में 12 मासिक शिवरात्रि आती है, उन मासिक शिवरात्रि पर भी आप ये 10 उपाय कर सकते हैं। आशा करती हूँ आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक कर दें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी mahashivratri के दिन इनमें से कोई भी परेशानी किसी को हो तो वह ये उपाय कर सके। साथ ही कमेंट में हर हर महादेव श्री शिवाय नमस्तुभ्यम लिखना बिल्कुल भी ना भूलें। यदि आप मेरी आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें। ऐसे ही पूज्य गुरु के द्वारा बताए गए सभी उपाय मैं अप-, अपने इस चैनल पर डालती हूँ, आप सभी के लिए लेकर आती हूँ। इसके अलावा भी पूज्य गुरु जी की कथा की संपूर्ण जानकारी कहाँ है, कब है, आप कैसे जा सकते हैं, इनके वीडियो भी मैं अपने चैनल पर डालती हूँ। यदि आपको कोई भी वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को विजिट कर सकते हैं। धन्यवाद।